दो महीने तक धनिया पत्ती को कैसे fresh रखें? जी हाँ दोस्तों, दो महीने तक fresh कैसे रखें धनिया पत्ती को, आज मैं आपको सिंपल तरीका बताने वाली हूँ। बहुत ही ईजी है और रखने के लिए भी इसे कोई ताम झाम नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए दोनों तरीके आज मैं बताने वाली हूँ। अगर आठ से दस दिन तक रखना है आपको तो क्या करना है, सिंपल इसके अच्छे तरह से जड़ काट देने हैं और इसे आप प्लास्टिक में भर के रख सकते हैं। इससे क्या हो जाएँगे, एक सप्ताह तक हमारे धनिया fresh रहेंगे। लेकिन मैं आज दो महीने तक बताने वाली हूँ। तो इसे क्या है, जितने भी पीले पत्ते हैं ना धनिया पत्ते के, सभी को आपको हटा लेने ये देखिए मैं एक एक करके छाट लेती हूँ। ये देखिए जितने भी पीले पत्ते हैं और पके पके जैसे दिख रहे हैं, सभी डंठल को भी आपको साफ कर लेना है और इसे आपको धोना नहीं है दोस्तों, जी नहीं, क्योंकि ये धनिया के जो पत्ते होते हैं ना बहुत ही पतले होते हैं, तो बिना धोए इसे स्टोर करेंगे और जब ज़रूरत लगेगी तब आप इसे धो के यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसके डंठल हटा दिए हैं और ये धनिया पत्ते को मैंने रख लिए हैं। इसी तरह सभी को मैंने काट लिया है। ये देखिए सभी को मैंने काट लिया है और ये देखिए थोड़े से मैंने जड़ी है वो मैंने जड़ी को छोड़ दिया है। आप चाहे तो उसे भी क्लीन करके आप मसाले में यूज कर सकते हैं। अब चलिए मैं इसे चाकू से अच्छी तरह से काट लेती हूँ। ज़्यादा बारीक बिल्कुल भी नहीं करना है, मोटे मोटे ही पीसे से ये मैं इसे कट करने वाली हूँ, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। और हाँ दोस्तों, अगर मेरे बताने का तरीका आपको पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर करें और ये चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो अच्छी तरह से मैंने कट्स कर लिया है। अब आपको लेने हैं टिश्यू पेपर। जी हाँ दोस्तों, पेपर का यूज बिल्कुल नहीं करना है। पेपर में क्या हो जाते हैं, बहुत ही जल्दी गल जाएंगे और टिश्यू पेपर लेंगे ना तो जितने भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर है, जितने भी पानी है, सभी आपके अच्छी तरह से निकल जाएंगे। तो ये देखिए मैंने लिया है, उसके बाद एयर टाइट डब्बा और डब्बे में अच्छी तरह से मैंने भर लिया है। ये दो महीने के लिए बिल्कुल ही सेफ रहेगी। एक तरीका तो हो गया। अब चलिए मैं दूसरे तरीके बताती हूँ। ये देखिए दूसरे तरीके के लिए आपको लेना है, ये देखिए लॉक वाले जो पैक होते हैं, चाय पत्ती के भी जो पैकेट आते हैं ना, वो भी लॉक वाले होते हैं। जितने भी लॉक वाले प्लास्टिक होते हैं ना, आपको ले लेने हैं और उसमें अच्छी तरह से धनिया पत्ती को कवर कर देना है। लेकिन एक बात का आपको ध्यान रखना है, बहुत ही अच्छी तरह से ठास ठास के पूरा बिल्कुल भर भर के नहीं रखना है, इसे थोड़ा सा खाली रखना है और अच्छी तरह से इसे पैक कर देना है और इसे रख दे आप फ्रिज में, दो महीने तक एकदम आराम से चलेगी। और आप थोड़ा सा निकालें और इसे यूज करें, हमेशा fresh रहेगी आपकी धनिया पत्ती। ये देखिए आपको कैसी लगी दोनों टिप, ये हमें आप ज़रूर बताएं। तब तक के लिए मिलते हैं किसी और नए ट्रिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।